काली हवेली जो एक पुरानी और भूतिया हवेली थी, अनगिनत रहस्यों से भरी हुई थी। यह एक सुनसान गांव में स्थित थी और लोगों के बीच इसकी चरित्र गतिविधियों को लेकर कई कहानियां चर्चित थीं। भूतिया हवेली के पास एक पुराना कुआं था, जिसमें आबादी के साथ साथ भूतपूर्व के साये भी महसूस होते थे। गांव वाले कहते थे कि रात के समय वहां अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती थीं और उनके चरणों की आहट सुनाई देती थी। एक दिन गांव में एक बहादुर युवक नामक राज नामक व्यक्ति आया, जिसने कई कहानियों के बारे में सुना था। राज ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर निशाने पर रखा कि वह काली हवेली की तलाश करें। हवेली के दरवाजे पर पहुंचकर राज ने अपने साथियों के साथ ब्रेवली बढ़ाई और दरवाजे को खोला। वे भीतर पहुंचते ही वे एक रहस्यमयी और भूतिया दुनिया में खो गए। हवेली के भूतों ने राज को वहां के अनगिनत रहस्यों के बारे में बताया, जो उसे चौंका देने वाले थे। राज ने उनसे मिलकर उन रहस्यों का समाधान निकाला और हवेली को शांति से भरा दिया। गांव वालों ने राज की बहादुरी को सराहा और उसकी कहानी गांव के इतिहास में एक महत्वपूर्ण योगदान के रूप में रखी। काली हवेली अब नहीं डरावनी बल्कि गांव की धरोहर बन गई थी, जिस पर लोग गर्व करते थे। राज ने भूतों की कहानियों के माध्यम से जाना कि काली हवेली का इतिहास बहुतंत्री राजा कालीचरण से जुड़ा हुआ था। कालीचरण को यह भूतिया हवेली बनाने का शौक था और उसने अपनी विद्या और शक्तियों का उपयोग करके इसे एक रहस्यमय और सुरक्षित स्थान बनाया था। राज ने भूतों की मदद से काली हवेली के अनगिनत कमरों में चल रहे रहस्यों को सुलझाया। उसने एक पुरानी पुस्तक से मिली जिन्होंने उसे कालीचरण के पूर्वजों की कहानी के बारे में और अधिक जानने का मौका दिया। कालीचरण का इतिहास बताता था कि उनके पूर्वज ने इस हवेली को साए, असर और रहस्यों से भर दिया था ताकि वह सुरक्षित रहे और कोई भी उसे नुकसान न पहुंचा सके। राज ने भूतों की सहायता से काली हवेली को इस सुरक्षित रूप में बनाए रखने का रहस्य जाना और गांव वालों को इसकी महत्वपूर्णता समझाई। हवेली को एक स्थानीय धरोहर के रूप में स्वीकार किया गया और वह एक सुरक्षित स्थान बनकर गांव के लिए एक गर्व का स्रोत बन गई। इस कहानी ने दिखाया कि कभी-कभी हमें अपने पास के रहस्यों को सुलझाने के लिए बहादुरी और साहस की आवश्यकता होती है, जिससे हम नए और उत्तम समाधानों की ओर बढ़ सकते हैं।